हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel ARG Education channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑल मैथमेटिक्स फार्मूला part-2 के बारे में। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आपको बता दें दोस्तों कि ये ऑल मैथमेटिक्स फार्मूला का पार्ट टू है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो मैं उसको उस आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें मैंने बता रखा है कि त्रिभुज और आयत के कुछ महत्वपूर्ण सूत्रों के बारे में, आयत से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण सूत्रों के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे वह Square के बारे में, वर्ग से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण सूत्र के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का Square. वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का Square, या फिर याद कीजिएगा विकर्ण का Square बटे टू या परिमिति का Square इन परिमिति का Square बटे सिक्सटीन। इसमें से जो भी आपको याद करने की इच्छा हो याद कर लीजिएगा। मैं तो सुझाव दूंगा कि ये वाला आप फर्स्ट वाला याद कीजिएगा, भुजा का Square जो है इस ये अच्छा हो जाए, अच्छा लगेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ग की परिमिति वर्ग की परिमिति इज इक्वल टू क्या होता है, चार गुणे एक भुजा। वर्ग की परिमिति इज इक्वल टू चार गुणे एक भुजा या फिर चार गुणे चार गुणे रूट क्षेत्रफल या फिर टू रूट टू मल्टीप्लाई विकर्ण। इसमें से जो भी आपको सूत्र याद करना हो याद कीजिएगा, लेकिन मेरे सुझाव से ये फर्स्ट वाला जो सूत्र है यही याद कीजिएगा, बेस्ट है। तो चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूँ। वर्ग की विकर्ण निकालना हो, अगर आपको वर्ग की विकर्ण निकालना हो तो वर्ग की विकर्ण इज इक्वल टू होता है root two, root two multiply भुजा, रूट टू मल्टीप्लाई भुजा होता है। अगर आप अगर आपको वर्ग का विकर्ण निकालना हो तो रूट टू मल्टीप्लाई भुजा होता है। तो चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं किसी वर्ग का, नेक्स्ट कह रहा है किसी वर्गाकार मैदान के चारों ओर बाहर की ओर किनारे से सटा हुआ एक्स चौड़ाई रास्ता हो तो रास्ते का क्षेत्रफल क्या होता है। देखिए ये कह रहा है कि किसी भी बाहर कह रहा है, ये जो मान लीजिए ये एक वर्गाकार है, ये वर्गाकार मैदान है आपका, ये मैदान है और इसके बाहर चारों ओर क्या है, एक रास्ता है जो कि एक्स चौड़ाई रास्ता है। तो इस रास्ते का आपको क्षेत्रफल निकालना हो, इस रास्ते का आपको क्षेत्रफल निकालना हो तो इस उस रास्ते का क्षेत्रफल इज इक्वल टू होता है फोर एक्स इंटू एक भुजा plus x, four x into एक भुजा प्लस एक्स। अगर रास्ते का क्षेत्रफल निकालना हो, बाहरी रास्ते का क्षेत्रफल निकालना हो तो फोर एक्स इंटू एक भुजा प्लस एक्स। तो चलिए अब नेक्स्ट बढ़ते हैं बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है यदि यदि आयत अथवा वर्ग का प्रत्येक भुजा के गुणित हो, आयत अथवा वर्ग का प्रत्येक भुजा क्या गुणित हो, के गुणित हो, तो परिमिति भी के ही गुणित होती है, परिमिति भी के ही गुणित हो जाती है और क्षेत्रफल जो होता है के Square गुणित हो जाता है। परिमिति के गुणित होती है और क्षेत्रफल के Square गुणित हो जाता है। तो चलिए हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है यदि यदि रास्ता किसी वर्गाकार मैदान के चारों ओर भीतरी किनारे से सटा हुआ हो तो रास्ते का क्षेत्रफल फोर एक्स। देखिए मैं समझा देता हूँ, यदि रास्ता किसी वर्गाकार मैदान के चारों ओर भीतरी सटा हो, भीतर हो, देखिए मान लीजिए ये वर्गाकार मैदान है, अगर रास्ता भीतर हो यानी ऐसे हो, इसके अंदर हो, देखिए कैसे कौन हो, ये रास्ता हो, ये रास्ता हो, तो उसका क्या होता है, उसका सूत्र होता है four x, four x multiply एक भुजा माइनस एक्स होता है, माइनस एक्स। तो ये सूत्र आप याद कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये इसी पर ये सूत्र आधारित है। तो चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं चतुर्भुज से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण सूत्र के बारे में। समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एक बटे दो, एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग या एक बटे दो मल्टीप्लाई समांतर भुजाओं का योग मल्टीप्लाई समांतर भुजाओं के बीच की दूरी। सम-, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एक बटे दो मल्टीप्लाई समांतर भुजाओं का योग मल्टीप्लाई समांतर भुजाओं के बीच की दूरी। तो चलिए अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। सेकेंड है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है आधार गुणे ऊंचाई अतः बेस गुणे बी गुणे एच अतः बेस गुणे हाइट। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं समांतर चतुर्भुज की परिमिति। समांतर चतुर्भुज की परिमिति इक्वल टू होता है टू इंटू आसन भुजाओं का योग, टू इंटू आसन भुजाओं का योग। ये सूत्र आप याद कर लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एक बटे दो मल्टीप्लाई विकर्णों का गुणनफल। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो मल्टीप्लाई विकर्णों का गुणनफल। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। समचतुर्भुज की परिमिति इक्वल टू होता है चार गुणे एक भुजा। हमने जाना था यहाँ पे क्षेत्रफल के बारे में और यहाँ पर हम परिमिति के बारे में बात कर रहे हैं। तो समचतुर्भुज की परिमिति इक्वल टू होता है चार गुणे एक भुजा। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं, छवा देखते हैं कर है। तो चलिए दोस्तों अब हम ये जानते हैं किसी चतुर्भुज का क्षेत्रफल किसी भी चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एक बटे दो मल्टीप्लाई एक विकर्ण, एक बटे दो मल्टीप्लाई एक विकर्ण मल्टीप्लाई संगत सम्मुख शीर्ष लंबों का योगफल, संगत सम्मुख शीर्ष लंबों का योगफल। किसी भी चतुर्भुज, किसी भी चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एक बटे दो मल्टीप्लाई एक विकर्ण मल्टीप्लाई संगत समूह शीर्षों का योगफल। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों अब हम नेक्स्ट नेक्स्ट फार्मूला देखते हैं। नेक्स्ट फार्मूला है समचतुर्भुज का की एक भुजा। समचतुर्भुज की एक भुजा बराबर होता है रूट विकर्ण बटे टू का Square प्लस विकर्ण बटे टू। समचतुर्भुज एक बार और रिपीट करता हूँ, समचतुर्भुज की एक भुजा बराबर होता है रूट विकर्ण बटे टू, विकर्ण बटे टू का Square प्लस विकर्ण बटे टू का Square. तो चलिए एक और इस इस पे और एक फार्मूला है जो कि ये वाला है एक बटे दो। समचतुर्भुज की एक भुजा बराबर एक बटे दो रूट विकर्ण का Square प्लस विकर्ण का Square. इसमें से जो भी आपको अच्छा लगे याद कर लीजिएगा। मैं तो सुझाव देता हूं कि आप ये दूसरा याद कीजिएगा, ये सिंपल है। तो चलिए अब नेक्स्ट सूत्र देखते हैं। नेक्स्ट सूत्र हमारा यह है, समचतुर्भुज की एक विकर्ण बराबर होता है, समचतुर्भुज की एक विकर्ण बराबर क्या होता है, रूट भुजा का Square माइनस दूसरा विकर्ण बटे टू का Square. एक बार और रिपीट करता हूँ, समचतुर्भुज की एक विकर्ण बराबर होता है रूट भुजा का Square माइनस दूसरा विकर्ण बटे टू का Square. तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है नौवा कह रहा है किसी चतुर्भुज की प्रत्येक भुजा को x गुणित करने पर, किसी चतुर्भुज की प्रत्येक भुजा को x गुणित करने पर परिमिति के गुणित हो जाती है। परिमिति क्या गुणित हो जाती है, के गुणित हो जाती है और क्षेत्रफल के Square गुणित हो जाती है। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट एक ही ऊंचाई वाला, एक ही ऊंचाई और एक ही आधार पर बनी त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज में त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। एक बार और रिपीट करता हूँ, एक ही ऊंचाई और एक ही प्रकार पर बनी त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज में त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल से आधा होता है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं लोग बहुभुज, बहुभुज यानी Polygon. तो चलिए बहुभुज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण सूत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। जैसे कि षष्ठभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है सिक्स मल्टीप्लाई रूट थ्री बटे फोर मल्टीप्लाई भुजा का Square.
अष्टभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है सिक्स मल्टीप्लाई रूट थ्री बटे फोर मल्टीप्लाई भुजा का Square. ये सूत्र याद कर लीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट सूत्र देखते हैं। नेक्स्ट सूत्र हमारा यह है षष्ठभुज की परिमिति। षष्ठभुज की परिमिति इक्वल टू होता है सिक्स गुणे भुजा। षष्ठभुज की परिमिति इक्वल टू क्या होता है? सिक्स गुणे भुजा। अब देखते हैं यन भुजा की बहुभुज के अंत कोण का योग। यन भुजा के बहुभुज के अंत कोण का योग two into n minus one multiply नब्बे डिग्री के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? एन भुजा के अंत कोण का योग two into n minus two into नब्बे डिग्री के बराबर होता है एन भुजा के बहुभुज के अंत कोणों का योग। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं तो चौथा सूत्र क्या कर रहा है मेरा। चौथा सूत्र बहुभुज का क्षेत्रफल। बहुभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एन मल्टीप्लाई एक समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। एक समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या? बहुभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है एन मल्टीप्लाई एक समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। बहुभुज की परिमिति इक्वल टू होता है, बहुभुज की परिमिति इक्वल टू होता है एन गुणे एक भुजा। बहुभुज की परिमिति इक्वल टू एन गुणे एक भुजा। अब चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट सूत्र है षष्ठभुज। षष्ठभुज की परिमिति इक्वल टू होता है परिवृत्त की त्रिज्या, परिवृत्त की त्रिज्या। षष्ठभुज की एक षष्ठभुज की परिमिति इक्वल टू होता है परिवृत्त की त्रिज्या। अब नेक्स्ट देखते हैं एन भुजा वाले बहुभुज क्षेत्र को एन समान समद्विबाहु त्रिभुज में बांटा जा सकता है जिसमें प्रत्येक शीर्ष कोण 360 डिग्री बटे एन होगा। एक बार और रिपीट मैं कर देता हूं। देखिए क्या कर रहा है, यन भुजा वाले बहुभुज क्षेत्र को यन समान समद्विबाहु त्रिभुज में बांटा जा सकता है जिसमें प्रत्येक शीर्ष कोण 360 डिग्री यन होगा, एन 360 डिग्री यन बटे यन होगा। चलिए अब नेक्स्ट देखता हूँ। नेक्स्ट क्या कर रहा है, नेक्स्ट यह है यन भुजा वाले समबहुभुज का प्रत्येक कोण, यन भुजा वाले समबहुभुज का प्रत्येक कोण यन माइनस टू प्रत्येक कोण बराबर होता है। यन भुजा वाले समबहुभुज का प्रत्येक कोण बराबर होता है यन बटे टू यन माइनस टू बटे यन इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री या फिर मल्टीप्लाई एक सौ अस्सी डिग्री। एक बार और रिपीट करता हूँ, एन बटे टू एन बटे टू बटे एन बट एन माइनस टू, सॉरी दोस्तों एन माइनस टू एन, रुक जाइए दोस्तों, एन माइनस टू बटे एन मल्टीप्लाई एक सौ अस्सी डिग्री, ये सूत्र होता है। तो चलिए दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये पार्ट टू है, अगर आपको part-3 चाहिए तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, कमेंट कर दीजिएगा। तो देखिए अभी इतना सूत्र बाकी है, अगर आपको और भी सूत्र चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं और भी आगे कुछ वीडियो बना दूंगा। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिएगा। Thank you very much.